इस्टुदेंट्स लेशन नमबर फॉर इस्टॉवेरीज आज हम इस लेशन को पढ़ेंगे इस्टॉवेरीज डैट इन गार्डेन ग्रो मतलब इस्टॉवेरी जो फ्रूट्स होता है वो गार्डेन में उगता है इस्टॉवेरी जो गार्डेन में उगता है आर प्लंप एन जूसी फाइन वह कैसा होता है गोल मटोल प्लंप मतलब गोल मटोल और रस भरा होता है इसका म मटोल और रस से भरा होता है बट स्वीटर फार एज वाइज में नो स्वीटर मतलब मीठा होता है फार एज वाइज में बुद्मान आदमें जानते हैं कि यह बहुत मीठा होता है spring from the woodland wine जो बसंत रितु में woodland wine बेल जंगलों में जो बेलों की तरह जंगली बेलों की तरह जो उगता है उसको बुद्मान आदमी मानते हैं कि बहुत मीठा होता है वह बुद्मान आदमें जानता है कि वह बहुत मीठी होती है तो इस्ट्रबरी एक तरह से ऊड्लेंड वाइन भी होता है ठीक है अभी हम नेक्ष्ट पढ़ते हैं इसके लिए किसी कटोरी की चमच की सुगर की या मसाले या क्रीम की जरूरत नहीं पड़ती है इसको हम वैसे ही खा सकते हैं इस जंगली बेल को हम लोग जून में तोड़ते हैं बेसाइद ट्रिकलिंग स्ट्रीम बहते हुए जहरने के पास जो यह वाइल्ड वेरी मतलब श्ट्रॉबेरी होती है इसको हम जून के मोसम में तोड़ते हैं इसके लिए किसी भी तरह हमें कटोरी चमच सुगर और मसाले की जरूत नहीं पड़ती है फिर से एक बार देखते हैं इस्ट्रॉबेरी जो है जो गार्डन मुकती है वो बहुत रस भरी और गुलमटोल होती है और बुद्वान आद नीड फार बॉल और सिल्वर स्पून सुगर और स्पाइस और क्रेल इसके लिए हमें कटोरी की चमच की चीनी की और मसाले या क्रीम की जरूत नहीं पड़ती है इसको हम वैसे ही खा सकते हैं यह जंगली बेले जो मतलब स्ट्रॉबेरी जो है जून के महीने में तोड़ी ज और और У कंग बतल के बुक्राइयलश vorbei होती है गल रिखंगर होती है गुल मतोल होती है बुद्धिमान आदमी जानता है कि जंग यह स्ट्रॉबेरी जो है वसंत की रित्में के जो पाई जाती है यह बहुत मेठी होती है ऐसा बुद्धिमान आदमें जानते हैं इसकी ल बड़ा जाता है यहां पर यह नेशन पूरा खतम हो गया अभी हम इसका एक्सरसाइस करते हैं पहला देखिए यहां पर राइट द अंसर पहला फ़र्स्ट है वाट आरड़ तो डिफरेंट प्लेसे बेयर इस्ट्रावेरी ग्रो मतलब ऐसे कोई से दो प्लेस है जहां पर इस्ट्रावेरी जो है पैदा होती है तो पहला है इस्ट्रावेरी ग्रो इने गार्डेन और आल्सू इन द ऊवूड नियर तो जो इस्ट्रावेरी होती है वो गार्डन में पैदा होती है और कहां पैदा होती है जरने के जंगल में जरने के पास ये उगती है तो इस्ट्रावेरी जो है गार्डन में और जरने के पास जंगल में उगती है ये हो गया इस्टावेरी को खाने के क्या तरीक हैं किस तरह से हम खा सकते हैं इस्टावेरी को हम खा सकते हैं का टोरी में चम्मच के साथ उसमें सुगर मतलब सक्कर और मसाले मिला कर मतलब सक्कर और मसाले मिला करके एक कटोरी मिले करके उसको हम चम्मच के साथ खा सकते हैं इस्ट्रावेरी को हम खा सकते हैं यूजिंग बाउल इमलब कटोरी में लेकरके एंड सिल्वर स्पून और चम्मस लेकरके आफटर एडिंग सुगर स्पाइस उसमें सक्कर और मसाले डाल करके हम इस्ट्रावेरी को खा सकते हैं Which इस्ट्रावेरी आर प्लंग अंड जूसी कौन से इश्ट्रावेरी बहुत गोल मटोल और जूसी होती है दाश्ट्रावेरी ग्रो इन गार्डेन इश्ट्रावेरी जो गार्डेन मुकती है आर प्लंप एंड जूसी वह बहुत रसबरी होती है जूसी मले रस भरी होती है और प्लंप मतलब गोल मटोल होती है The strawberries grow in garden are plump and juicy जो strawberry garden में रुखती है वो क्यासे होती है गोल मटोल होती है और रस से भरी होती है फिर है which strawberries are sweeter कौन सी strawberries बहुत मीठी होती है The strawberries growing in the wood or wine are sweeter जो श्ट्रवेरीस जंगलों में उपती है लताओ के रूप में उपती है वह बहुत मीठी होती है the strawberry is growing in the wood जो जंगलों में उपती है और wine वो बेलों के रूप में होती है बेलों पर उपती है वो बहुत मीठी होती है the strawberry is growing in the woods और wines are sweeter वो बहुत मीठी होती है जो woods में उपती है अत्वा wine में लग जंगली बेलों के तरह उपती है हो बहुत मीठी होती है हाँ इस मतलब हो था बेल हाँ उड लाइक तो इट यूर्ट्रावेरिस तुम इस्टावेरिसको किस तरह से खाना पसंद करोगे किसे आइपा और को दिस तरह से मतलब करीम तरह सबोस्ट्रावेर्ल मुझे क्रीम और सक्कर के साथ मुझे इश्रावेरी खाना बहुत पसंद है पिर लास्ट का देखिए पिक आउट रामिंग वर्स फ्रम पोयम रामिंग वर्स बताना है ग्रो का नो फाइन का वाइन स्पून का जून तो इसके साथ ही यह हमारा जो लेसन नंबर फोर है यह तो फोर खत्म कर दिया है अधर आपको यह समय महा गया हो प्लीज इसको लाइक और सबस्क्राइब करें और अपने दोस्तों को भी संड़ करें रेंकिया